कॉलेज ओवर होने के बाद अनन्या कबीर दोनों अपने घर चले जाते हैं। कबीर आज जो हुआ उसकी वजह से बहुत चिढ़ा हुआ था और किसी तरह अनन्या को सबक सिखाना चाहता था। दूसरी तरफ अनन्या आज जो कुछ हुआ उसे याद करके बहुत खुश हो रही थी। ऐसे ही नोकझोंक के साथ एक हफ्ता गुजर जाता है, लेकिन दोनों अभी भी उस बात को भूले नहीं थे। एक दिन कबीर कॉलेज कॉरिडोर से जल्दी में कहीं जा रहा था और सामने से सोनी आ रही थी। कबीर का ध्यान नहीं गया और वो उससे भिड़ गया। पलट के सोनी ने उसे बहुत गुस्से से देखा और बड़बड़ाती हुई बोली,
लफंटर कहीं का।
और चली गई।
अरे मैं जानबूझकर नहीं।
कबीर की नजर सामने पड़ी जहां अनन्या खड़ी थी और जो हुआ उसे देखकर हंसे जा रही थी।
क्या है, क्यों खीकी खीकी कर रही हो?
आज तुम मुझसे कुछ भी कह लो, मैं तुमसे नहीं लड़ूंगी। मैं जानती हूँ कि तुम बहुत दुखी हो। थोड़ा पास आके, नाराज है ना तुमसे? कबीर उसे घूर कर देखता है और वो हंसती हुई चली जाती है। अगले दिन कॉलेज में आंचल नोटिस बोर्ड के पास खड़ी होती है, तभी अनन्या आ जाती है। अरे यहाँ क्या कर रही है? ये देख, नेक्स्ट वीक फ्रेशर्स पार्टी है। ओह, I am very excited. हम्म, लेकिन मुझसे ज्यादा श्रेया एक्साइटेड होगी। दोनों हंसती हैं और क्लास में चली जाती हैं। ऐसे ही एक हफ्ता गुजर जाता है और फ्रेशर्स पार्टी का दिन आ जाता है। अनन्या और श्रेया रेडी होकर कॉलेज पहुंचती हैं। कबीर भी पार्टी में पहुंचता है। कबीर और अनन्या दोनों की नजर एक दूसरे पर पड़ती है। दोनों एक दूसरे को देखते हैं और फिर मुंह बना के निकल जाते हैं।
Hi hi, I am Samrat. I am Kabir. तब से देख रहा हूँ यार, तुम यहाँ अकेले खड़े हो, एंजॉय करो यार, मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है।
कबीर ये रियलाइज नहीं करता कि उसके पीछे ही अनन्या आंचल के साथ खड़ी होती है।
कम ऑन यार, ये पार्टी इतनी बोरिंग है, इसे इंटरेस्टिंग बनाती है। नो थैंक यू, तुम जाओ।
तभी पीछे से आवाज आती है। अनन्या आंचल की तरफ देखते हुए बोलती है, अब किसी को कुछ आता होगा तो करेगा ना। <laughs>
एक्सक्यूज मी, क्या कहा तुमने?
क्या कहा?
अभी तुमने मेरे बारे में कहा।
मैंने तुम्हारा नाम लिया क्या? और कहा भी तो क्या, कुछ गलत थोड़ी कहा।
ओह रियली? तुम्हें लगता है कि मैं पार्टी को इंटरेस्टिंग नहीं बना सकता?
नहीं बना सकते। ये दोनों यहाँ लड़ रहे थे और वहां आंचल और सम्राट दोनों की दोस्ती हो गई।
कबीर जाने देना, क्यों लड़ रहा है? शुरू इसने किया।
तो खत्म तुम कर दो, मुझे एक गलत साबित करके। अनन्या बस कर यार, तुम दोनों एक आदर्श पति पत्नी की तरह कहीं भी लड़ना शुरू कर देते हो।
What?
What? दोनों एक दूसरे की तरफ देखते हैं, फिर मुंह बनाकर चले जाते हैं।
रिलैक्स कबीर, इसे तो अभी मैं बताता हूँ, चल मेरे साथ। हमसे है जमाना सारा, हम जमाने से है नहीं, चुरा लिया चुरा लिया है तुमने जो दिल को, नजर नहीं चुराना सनम, बदल के मेरी तुम जिंदगानी कहीं बदल ना जाना सनम।
और बीच में अनन्या को चढ़ाता है। Kabir, Ananya mister and miss fresher बनते हैं। ऐसे ही मस्ती के साथ फ्रेशर्स पार्टी खत्म हो जाती है और अनन्या आंचल के साथ श्रेया को ढूंढती हुई बाहर आती है, लेकिन उसे ना तो श्रेया मिलती है और ना ही अपनी स्कूटी दिखती है। अनन्या श्रेया को कॉल करती है। हेलो श्रेया, कहाँ हो तुम? और स्कूटी भी नहीं दिख रही है। I am sorry, मैं एक्चुअली अपने कुछ दोस्तों के साथ बाहर आ गई थी और स्कूटी भी मेरे पास ही है। व्हाट? तुम इस तरह से बिना बताए ऐसे कैसे जा सकती हो? और तुमने एक बार भी यह नहीं सोचा कि मैं कैसे घर जाऊंगी? I am sorry यार, प्लीज मैनेज कर लो। मैं कॉलेज से दूर हूँ, मुझे पहुंचने में टाइम लगेगा, वरना मैं आ जाती। ठीक है, और एक बात प्लीज घर में मत बताना, मैं तुम्हें कॉल करूंगी, फिर हम साथ में घर अंदर जाएंगे। लेकिन प्लीज प्लीज प्लीज, ये श्रेया भी ना, मुझे इससे बात करनी ही होगी। आंचल तुम कैसे जाओगी? आगे जाकर टैक्सी ले लूंगी। चलो साथ में चलते हैं। चलो। दोनों कॉलेज के बाहर टैक्सी का इंतजार करने लगते हैं। तब तक उन्हीं के बैच के कुछ बिगड़े हुए लड़के आकर उन्हें परेशान करने लगते हैं।
Hi beauties, looking gorgeous.
Ananya गुस्से से उसे घूर कर देखती है।
हाय, ये गुस्सा सीधे दिल पर तीर की तरह लगा।
ऐसा है, सीधे सीधे यहाँ से निकल लो, वरना तुम्हारी खैर नहीं।
हाँ तो मारो ना, आओ।
और वो दोनों आंचल और अनन्या की तरफ बढ़ने लगते हैं। चल अनन्या यहाँ से, इन्हें कुछ भी कहने का कोई फायदा नहीं है। वो दोनों जाने लगती हैं, लेकिन वो लड़के फिर से उन्हें फॉलो करने लगते हैं।
अरे इतनी भी क्या जल्दी है।
आरव अनन्या का हाथ पकड़ने ही जा रहा होता है कि कोई उसका हाथ पकड़ लेता है। कबीर उसका हाथ पकड़ लेता है और आरव और अनन्या के बीच में आ जाता है। सम्राट भी साथ में होता है।
ओए कबीर सम्राट, बीच में मत आओ वरना अच्छा नहीं होगा। और अगर तुम दोनों यहां से तुरंत नहीं गए तो तुम लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा। अच्छा, क्या कर लोगे? हम कुछ नहीं करेंगे, अपना भी कुछ स्टैंडर्ड है यार। जो करेंगी वो कॉलेज की लड़कियां करेंगी। तुम ये तो जानते ही होगे कि लड़की अगर काली का रूप धारण कर ले तो क्या कर सकती है। और यहां तो एक नहीं हजारों काली हैं, और तब भी अगर तुम लोगों की मोटी चमड़ी पर कोई असर नहीं हुआ तो वो देख रहे हो ना पुलिस स्टेशन, ईव टीजिंग के जुर्म में ऐसे डंडे पड़ेंगे ना कि सारे मजनू और रांझे बाहर आ जाएंगे तुम लोगों के। ये करके तुमने अच्छा नहीं किया, एक दिन तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, समझे?
और वो दोनों चले जाते हैं। Kabir, Samrat, thank you so much.
It's okay, you are welcome.
वो मैं thank you कहने ही वाली थी।
हम्म, पता है।
Thank you Samrat.
It's okay, तुम लोग घर जा रही हो, हम लोग छोड़ देते हैं। आंचल, तुम्हारा घर किस तरफ है?
आंचल उसे एड्रेस बताती है।
तुम्हारा मेरा रूट एक ही है, आओ मैं छोड़ देता हूँ। कबीर, तुम अनन्या को छोड़ दो।
ओके अनन्या, कल मिलते हैं। वह सिर हिलाती है। आंचल और सम्राट चले जाते हैं। अनन्या, कबीर पांच मिनट तक वैसे ही खड़े रहते हैं।
अब क्या रेड कारपेट बिछाऊं तब बैठोगी?
अनन्या उसे देखती है और गाड़ी में बैठ जाती है। थोड़ी देर बाद दोनों अनन्या के घर पहुंच जाते हैं। Thank you. Kabir उसे देखता है और कुछ बोले बिना ही चला जाता है। कबीर के जाते ही उसे श्रेया दिखती है जो एक लड़के के पीछे बाइक पर बैठी थी और एक दो बाइक और साथ में थी जिन पर कुछ लड़के लड़कियां थे। श्रेया अनन्या के पास आती है। सॉरी अनन्या। अनन्या को श्रेया के मुंह से शराब की महक आती है। तुमने शराब पी है? श्रेया जवाब नहीं देती। मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। अनन्या प्लीज घर पर मत बताना, वह दोस्तों ने थोड़ी सी पिला दी। कैसे दोस्त बनाए हैं तुमने जो ये सब करते हैं? हमें कॉलेज ज्वाइन किए कितना कम टाइम हुआ है और तुम अभी से गलत रास्ते पर जा रही हो। अनन्या I promise दोबारा ऐसा नहीं होगा, प्लीज इस बार माफ कर दो। चल अब। दोनों घर के अंदर जाती हैं। अनन्या किसी को कुछ नहीं बताती। थोड़ी देर बाद श्रेया अनन्या के रूम में आती है। अनन्या, जब मैं लौटी थी तब मैंने एक गाड़ी जाते हुए देखी थी, किसकी थी? कबीर की। कबीर शर्मा? हाँ, वह मुझे छोड़ने घर आया था। क्या बात है अनन्या, तेरी उससे बड़ी बनने लगी है, घर छोड़ने आ गया तुझे। क्या बोल रही हो, ऐसा कुछ नहीं है। वह उसे सब कुछ बताती है। ओह thank God you are safe. वैसे एरोगेंट तो बहुत है, बट कुछ भी हो, आज उसी ने हमें बचाया। श्रेया मुस्कुराकर कहती है, वैसे लड़का बुरा नहीं है। <laughs> और चली जाती है। ऐसे ही देखते ही देखते इनके फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स पास आ जाते हैं, लेकिन अब भी कबीर और अनन्या एक दूसरे से लड़ते झगड़ते ही रहते हैं। हाँ, बस इतने दिनों में सिर्फ एक बदलाव आया था और वह कबीर में दिखा था, जो किसी से दोस्ती करना पसंद नहीं करता था, उसकी दोस्ती सम्राट से हो गई थी। वह उसका एक इकलौता दोस्त था। सम्राट की दोस्ती आंचल से भी हो गई थी और आंचल की वजह से अनन्या से भी। दूसरी तरफ श्रेया पूरी तरह से बिगड़ चुकी थी। उसका पढ़ाई छोड़कर बाकी हर गलत काम में मन लगता था और अनन्या यह समझ रही थी और उसके लिए काफी परेशान भी थी। एग्जाम में अब ज्यादा टाइम नहीं बचा था। एक दिन अनन्या श्रेया के पास उसके रूम में आती है। श्रेया किसी से चैटिंग कर रही थी। श्रेया, अरे अनन्या आना, तुम्हारी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कैसी चल रही है? अच्छी चल रही है, पर तुम तो मुझे किसी भी टाइम पढ़ती नहीं दिखती, ना कॉलेज में और ना ही घर में। कॉलेज में भी तुम क्लास बंक करती हो। नहीं अनन्या, ऐसा कुछ। अनन्या बीच में ही बोल पड़ती है। देख, मैं तुझे डांटने नहीं आई हूँ और ना ही यह कहने आई हूँ कि मैं तेरी कंप्लेंट चाचा चाची से करूंगी। मैं बस तुझसे एक बात कहने आई हूँ कि तू जो भी करेगी उससे किसी के ऊपर या किसी की जिंदगी पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अगर किसी पर असर पड़ेगा तो वह तेरी खुद की जिंदगी है। मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि आगे चलकर तुझे किसी भी बात का पछतावा हो। वक्त निकल जाने के बाद हमारी मंजिल हमसे बहुत दूर चली जाती है।
अगर कुछ बचता है तो वह सिर्फ अफसोस। इसलिए कह रही हूँ, अभी भी वक्त है, संभाल ले खुद को। अनन्या यह कहकर कमरे से चली जाती है और श्रेया उसे जाते हुए देखती है। अनन्या बेटा नीचे आना। अनन्या नीचे जाती है। क्या हुआ मम्मा? तभी पीछे से कोई चॉकलेट उसके सामने करता है, जिसे देखकर अनन्या के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। वह पलटकर उस इंसान के गले लग जाती है। आप इतने दिनों बाद आ रहे हैं मुझसे मिलने शंकर काका। मैं आपसे बहुत नाराज हूँ। आप इस घर से क्या गए, मुझे भूल ही गए।
कोई अपने बच्चों को भूल सकता है भला, भले ही वो दूर हो, पर हमेशा हमारे दिल के करीब होते हैं।
शंकर काका कुछ साल पहले तक अनन्या के घर पर काम करते थे, पर किसी वजह से उन्हें वहां से काम छोड़ना पड़ा। वह अनन्या को बेटी की तरह प्यार करते थे। अच्छा, तो फिर इतने दिनों से मिलने क्यों नहीं आए? यह सब छोड़िए, गार्डन में चलिए, मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है। वह उनको खींच कर ली जाती है। वह दोनों बात कर ही रहे होते हैं, तभी शंकर काका के पास कबीर का फोन आता है।
हाँ कबीर बाबा।
अनन्या चौंक जाती है।
काका आप कहाँ हैं?
मैं बाहर किसी से मिलने आया हूँ। क्यों, आपको कोई काम था?
नहीं, मैंने बस ये बताने के लिए फोन किया है कि आज मैं खाना बाहर से ही खा कर आऊंगा।
बाहर कहाँ? साहब और मैडम पूछेंगे मुझे तो बताना पड़ेगा ना।
Hotel snow view.
ठीक है, पर जल्दी आइएगा।
ओके।
कॉल कट जाती है। आप जिसके यहाँ काम करते हैं उसका नाम कबीर है?
हाँ क्यों?
मेरे कॉलेज में भी एक कबीर है।
अरे तो अभी क्लियर कर देते हैं।
वह अनन्या को फोन में कबीर का फोटो दिखाते हैं। हाँ, यही तो है वो। एक नंबर का जिद्दी, खूसट, अड़ियल और घमंडी इंसान है।
अरे आप ऐसा क्यों कह रही हैं?
सही कह रही हूँ, जिस दिन से कॉलेज में कदम रखा है उस दिन से परेशान कर रखा है। वह उन्हें सब कुछ बताती है। मेरी तो इससे बिल्कुल नहीं बनती।
बेटा ये जरूरी तो नहीं कि जो इंसान बाहर से जैसा दिखता है वो अंदर से भी वैसा हो। आपकी और उनकी जिंदगी में बहुत अंतर है। आपने रिश्तों में मिठास देखी है और उन्होंने कड़वाहट। आपने अपने माँ बाप के बीच प्यार देखा है तो उन्होंने झगड़े। इंसान जो अपने आसपास बचपन से देखता है उसी से उसकी सोच बनती है। जो इंसान खुद खुश नहीं है वो दूसरों को कैसे खुशी देगा? आपने उन्हें समझने में गलती कर दी, पर एक दिन आप ये बात जरूर समझोगी।
क्या वाकई मुझसे गलती हुई है?
थोड़ी देर बाद काका भी चले जाते हैं। अनन्या वापस से आकर अपनी पढ़ाई करने लगती है। अगले दिन कबीर कॉलेज आ रहा होता है कि रास्ते में उसे एक बाइक से टक्कर हो जाती है। कबीर उतर के बाइक वाले के पास जाता है तो देखता है कि वह और कोई नहीं बल्कि आरव होता है।
क्या बात है यार, मतलब बड़ी गाड़ी में बैठे हो तो सड़क पर बाकी सबकी कोई औकात ही नहीं है, किसी को भी ठोक दोगे।
गलती तुम्हारी थी, तुम गलत डायरेक्शन में आ रहे थे।
हाँ मैं तो भूल ही गया कि कबीर शर्मा तो कभी गलत हो ही नहीं सकता।
Listen,
Aarav बीच में ही बात काट देता है।
Chill dude, I am in no mood of fight, so leave it.
Aarav अपनी बाइक उठाता है और चला जाता है। कबीर भी चला जाता है। कबीर जब कॉलेज पहुंचता है तो वहां बहुत टेंशन का माहौल होता है। कॉलेज में एग्जाम पेपर लीक हो गए थे और सारे स्टूडेंट्स को असेंबली ग्राउंड में असेंबल होने को कहा गया था।
I am ashamed of you people. कल रात कॉलेज से फर्स्ट ईयर के एग्जाम पेपर्स चुराए गए। आप सबने पढ़ाई को मजाक समझ रखा है। अभी इसी वक्त आप सबकी चेकिंग होगी और जिसके अगेंस्ट भी प्रूफ मिलेगा उसे सस्पेंड कर दिया जाएगा।
सबकी चेकिंग स्टार्ट होती है। कबीर का नंबर आता है और उसके बैग से एग्जाम पेपर्स के जेरोक्स मिलते हैं। कबीर भी एकदम शॉक्ड रह जाता है।
कबीर, ये क्या है? मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। तुम इतनी रेपुटेड फैमिली से बिलोंग करते हो, उसके बावजूद तुमने ऐसा किया। मैं भी तुम्हारे पेरेंट्स को कॉल करता हूँ और उसके बाद कमेटी डिसाइड करेगी कि तुम्हारे साथ क्या करना है। सर बिलीव मी, मैंने कुछ नहीं किया है। I am innocent, someone has trapped me. और प्लीज मेरे पेरेंट्स को मत बताइए, उन्हें बहुत बुरा लगेगा। ये सब तुम्हें पहले सोचना चाहिए था। सर आप मेरा यकीन क्यों नहीं कर रहे? मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। किसी ने जानबूझकर मेरे बैग में पेपर्स डाले हैं, मैं सच कह रहा हूँ। ठीक है, मैं तुम्हें कल तक का टाइम देता हूँ। कल तक कोई एक्शन नहीं लेंगे, लेकिन अगर तुम कल तक अपने आप को इनोसेंट साबित नहीं कर पाए तो तुम्हें एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा और कॉलेज से भी निकाल दिया जाएगा। You may leave now.
Kabir principal room से बाहर आता है। वहां पहले से सम्राट और आंचल खड़े हुए थे।
क्या हुआ? क्या कहा प्रिंसिपल ने? अगर कल तक मैं खुद को इनोसेंट प्रूव नहीं कर पाया तो मुझे कॉलेज से निकाल दिया जाएगा।
लेकिन इतनी घटिया हरकत कौन कर सकता है यार?
पता नहीं, पर मेरे पास खुद को सही साबित करने के लिए कोई प्रूफ नहीं है। अफसोस इस बात का है कि मैं सही होकर भी गलत साबित हो जाऊंगा और मेरा पूरा करियर बर्बाद हो जाएगा। मेरे पेरेंट्स को कैसा फील होगा यार।
Kabir please don't lose hope, हम लोग तुम्हारे साथ हैं।
अब कुछ नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं।
यह कहकर वह वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं,
अब आएगा मजा। बहुत अकड़ है ना उस कबीर में, अब बेचारा किसी से नजरें भी नहीं मिला पाएगा। <laughs> ठीक कहा तुमने, बहुत हीरो बनता फिरता है ना, अब तो गया। Well done Aarav, well done.
आज सुबह जब कबीर और आरव की गाड़ी एक दूसरे से भिड़ी थी, वह आरव और सौरभ का प्लान था। उन्होंने जानबूझकर किया था। आरव ने उसे बातों में उलझा दिया। उसी बीच सौरभ ने मौका देखकर कबीर के बैग में एग्जाम के पेपर्स के जेरोक्स डाल दिए थे।
वैसे हम काफी स्मार्ट हैं, हमने एक ही चाल से दो शिकार कर दिए। पेपर हमने चुराए और इल्जाम कबीर पर डाल दिया। अब हमारे पेपर भी अच्छे होंगे और हमारा बदला भी पूरा हो गया।
और वह लोग हंसने लगते हैं। कबीर यूं ही कॉलेज में बस चल रहा था। उसे पार्किंग में अनन्या दिखती है। पता नहीं क्या सोचकर वह बहुत गुस्से से उसकी तरफ जाता है। अनन्या के पास आकर,
बहुत खुश होगे ना तुम ये जो कुछ भी हुआ उसे देखकर? तुम्हारे दिल को तो बहुत सुकून मिल रहा होगा कि अब तुम्हें मेरी शक्ल नहीं देखनी पड़ेगी।
अनन्या चुपचाप बस उसकी बातें सुन रही थी और उसे देख रही थी।
तुम जानती हो सबसे अमेजिंग बात क्या है? मैं जानता हूं कि मैंने कुछ नहीं किया, फिर भी मैं ये साबित नहीं कर सकता, क्योंकि बिना सबूत के कोई मेरी बात मानेगा ही नहीं। मेरे पेरेंट्स कैसा फील करेंगे ये भी कोई नहीं समझ सकता।
उसकी आंखों में हल्के से आंसू आ जाते हैं।
So miss Ananya Kashyap, good bye forever.
यह कहकर कबीर वहां से चला जाता है। नहीं, यह ऐसा नहीं कर सकता। यह जिद्दी है, अड़ियल है, घमंडी है, पर धोखेबाज नहीं है। आज इसकी बातों में गुस्सा नहीं, दुख था। जिसने भी ऐसा किया है बहुत गलत किया है, लेकिन इस वक्त उसको सजा दिलाने से ज्यादा जरूरी है एक बेगुनाह को बचाना। कुछ सोचकर वह किसी को कॉल करती है और बात हो जाने के बाद कॉलेज से चली जाती है। अगले दिन
कबीर, तुम्हारे पास कुछ ऐसा है जो ये बात साबित कर सके कि तुमने पेपर नहीं चुराए? सर, मैंने कुछ नहीं किया है, लेकिन मेरे पास इस बात को साबित करने के लिए कोई प्रूफ नहीं है। तो अब कुछ नहीं हो सकता कबीर, तुम्हें इस कॉलेज से सस्पेंड किया जाता है।
तभी केबिन के दरवाजे से एक लड़की की आवाज आती है। May I come in sir? वह अनन्या होती है। Sir, I am Ananya Kashyap, BSc first year student. मैं कबीर शर्मा की क्लासमेट हूँ।
Yes miss Ananya, you want to say something?
Yes sir. Sir, कोई भी डिसीजन लेने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप ये सीसीटीवी फुटेज देखें। अनन्या एक सीसीटीवी फुटेज प्रिंसिपल के लैपटॉप में ऑन करती है। उसमें कबीर सम्राट के साथ नौ बजे के करीब होटल स्नो व्यू में बैठा था।
लेकिन इससे कुछ साबित नहीं होता, क्योंकि कॉलेज की फुटेज में पेपर 12 बजे के आसपास चुराए गए हैं।
अनन्या अपने बैग से एक बिल निकालती है। सर, यह बेकरी का बिल है जहां से कल दस बजे कबीर ने केक लिया था। अनन्या सम्राट को अंदर बुलाती है।
सर, कबीर मेरे साथ ही था कल। हमने बेकरी से केक लिया क्योंकि आज कबीर के काका का बर्थडे है, और फिर कबीर अपने घर चला गया और मैं अपने। सर, कल रात 12 बजे कबीर बाबा मेरे साथ मेरा जन्मदिन मना रहे थे।
अनन्या उन्हें कुछ फोटोज दिखाती है फोन में, जिसमें डेट और टाइम शो हो रहा था। सर, एक ही इंसान एक ही टाइम पर दो जगह कैसे हो सकता है? और कॉलेज की फुटेज में किसी का भी चेहरा क्लियर नहीं है। सर, किसी ने जानबूझकर कबीर को फंसाया है। और सर, कॉलेज में कोई इतनी आसानी से कैसे घुस सकता है जब तक कोई लिंक ना हो?
वेल डन अनन्या, आज तुमने एक बेगुनाह को सजा मिलने से बचा लिया, लेकिन ये काम किया किसने?
प्रिंसिपल गार्ड को अंदर बुलाते हैं और थोड़ी सी डांट के बाद ही वह सब उगल देता है।
मुझे माफ कर दीजिए सर, ये सब आरव और सौरभ जो उनके क्लास में है उन्होंने किया है। उन्होंने मुझे पैसे दिए थे।
आरव और सौरभ को बुलाया जाता है। वह दोनों सब कुछ उगल देते हैं।
तुम दोनों को इस कॉलेज से निकाला जाता है।
सर प्लीज इन्हें कॉलेज से मत निकालिए, एक गलती की वजह से इनका पूरा फ्यूचर खराब हो जाएगा। किसी कॉलेज में इन्हें एडमिशन नहीं मिलेगा। Please sir.
ठीक है, मैं इन्हें कॉलेज से नहीं निकालूंगा, पर ये अपना फर्स्ट ईयर रिपीट करेंगे। Now all dismiss.
Kabir Ananya एक साथ बोलते हैं, thank you sir.
Thank you sir.
Cabin के बाहर आकर आरव और सौरभ कबीर से माफी मांगते हैं और अनन्या को थैंक यू कहते हैं और वहां से चले जाते हैं। कबीर अनन्या की तरफ देखता है।
Thank you.
क्या कहा? मैंने कुछ सुना नहीं।
Thank you Ananya.
<laughs> You are welcome. Kabir जाने लगता है, फिर न जाने क्या सोचकर वापस अनन्या के पास आता है, अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए।
फ्रेंड्स,
लेकिन मैंने सुना है कि तुम दोस्त नहीं बनाते।
दिल से आया तो कह दिया, अगर तुम्हें नहीं करनी तो कोई बात नहीं।
यह कहकर वह जाने लगता है। अरे रुको, तुम इतने अजीब और अतरंगी क्यों हो यार? मैं तो बस तुमसे पूछ ही रही थी। मुस्कुराते हुए उससे हाथ मिलाती है और कहती है, <laughs> फ्रेंड्स। तो फाइनली हो ही गई कबीर और अनन्या की दोस्ती की शुरुआत। इनकी लड़ाई से दोस्ती तक का सफर तो हमने देख लिया, लेकिन इनकी दोस्ती का सफर कहां तक जाता है और किन-किन रंगों में ढलता है, जानने के लिए देखते रहिए शायद यही प्यार है कहानी का अगला भाग। Thanks for watching. Please like, share and subscribe your own channel Kaka TV for more interesting stories.